नमस्कार दोस्तो, मेरा नाम असन्जे वर्मा, बिजली की दुक्वान यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपके लिए ले क्या हैं एक RR कंपनी का छोटा सा अग्जास्ट पैन तो इस वीडियो में हम आपको यह जो अग्जास्ट पैन इसको अन्बोक्सिन करके दिखाने वाले हैं इसको चला कर दिखाने वाले हैं, कहां पर इसका यूज क्या जाता है, वैसे अब कुछ इस वीडियो में बताने वाले हैं तो किरपा करके आप इस वीडियो को लाश्ट तक जुरूर देखना तो दोस्तों अब हम वीडियो को स्टाट करते हैं सामने आपको यह जो बोक्स दिखाई दे रहा है इस बोक्स के उपर आप देखेंगे आर-ार कंपनी का नाम लिखा हुआ है आर-ार फैंस हवा आने दो यह इनका छोटा सा एक टाइटल इनों ने बनाया हुआ है नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर इसकी दो साल वारंटी लिखी हुई है साइड में बोक्स पर आप देखेंगे यहाँ पर लिखा है ओ एक्स वाई फ्लो ओ आर-ल हाई स्पीट में यह एक्जास्ट फैन है और र कंपनी के एक्जास्ट फैन के लावा भी मर्केट के अंदर एनेक परकार के प्रोडेक्ट आए हुए है अब बोक्स के साइड में आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देखेंगे फैंसी स्क्या हुए है एक्जास्ट फैन के अलग-अलग रूप है इनके प्रेश्टिल फैन है वाल फैन है टेवल फैन है इस तरह के अनेक प्रकार के आईटेम हो आए हुए है साथ में इसका टॉल फ्री नमबर लिखा हूँ है अठारा सो तेईस बतीस च्छास्ट फैन को हम वाल में गलास में या फिर सीलिंग के अंदर असानी से फिट कर सकते हैं तो बोक्स के दूसरी साइड हम चलते हैं यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ वाइट कलर का यह है एक्जास्ट फैन है इसके कुछ एक फिचर्स भी इसके उपर लिखी हुए है और साइड में अप देखेंगे आप लिखा एवेलीबल साइज है चार इन्ची और छा इन्ची में आता है तो हमारे पास यह है यह चार इन्ची का है Marketed by है RR Cable Limited Manufactured for Ram Ratna Electricals Limited है इसका address भी लिखा हुआ है कहां पर यह बनाया गया है नीचे उसका अलग से address लिखा हुआ है अब box के उपर के side देखते हैं यहां पर भी कुछक detail इस पंक्खे के बारे में दी हुई है देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ RR Company का नाम लिखा हुआ है Model name है OXY Flow GRL 600 mm यानी की चैरिंची का Quantity एक PC's के अंदर है जो हमारे घर के अंदर बिजली आती है 220 V या फिर 240 V की उसको पर इसको हम चला सकते है 50 AZ और AC सिंगल फेस और नीचे आप देखेंगे यहां में लिखा है इसका MRP 825 उपेस का MRP लिखा हुआ है परन्तो market में इस rate से थोड़ा सा कम आपको असानी से मिल जाएगा नीचे फिर आप देखेंगे यहां पर भी address वगरा सब कुछ लिखें हुए है चलो अब हम यह जो अग्जाइस्ट पहन है इसको box से बाहर निकालेंगे तो सबसे उपर की तरफ टेप लगी होती है सबसे पहले आपको टेप को हटाना होता उसके बाद में जो उपर वाला जो गत्ता होता है इसका cover उसको हम हटा देंगे सबसे उपर की तरफ आप देखेंगे यहां पर एक इसकी manual book आती है साथ में और साथ में इसके उपर guarantee भी लिखी जाती है किस तरफ इसको install कर सकते हैं क्या-क्या इसके features औगरा होते हैं तो इसके अंदर भी सब कुछ लिखे होते हैं आप जब भी इसे install करना चाहते हैं गरपे तो भी आप इसे पढ़ ले या फिर इसके बार हम जानकारी चाहते हैं थोड़ी बहुत और extra तो भी इसको आप पड़ ले तो यह है देख सकते हैं इसको आप इसको आप बोक्स से बार निकाल लिया है इसको भी अच्छे से पॉलतिन के अंदर पैकर के ही बोक्स के अंदर डाला हुआ था अब आपको आगे से इसका फ्रंट दिखा देता हूँ कि लुक फाइजी है जो है किस तरह का आपको दिखाई देगा तो सबसे आगे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर बीच के अंदर आर आर कंपनी का नाम लिखा हुआ है और हाई स्पीट लिखा हुआ है आगे की तरफ आपको जाली सी दिखाई भी दे रहे होगी अंदर आपको ब्लेड भी दिखाई दे रहे होगे साइड से आप देखेंगे बहुत ही बड़ीया पैरा स्लिम टाइप का इसका लूक दिया हुआ है आगे से आप देख सकते हैं बहुत सारे कंपनीयों का एकजैस्ट पहनाते हैं उसकी यह जो साइड वाली जो मुटाई अवज ज्यादा होती है इसकी बहुत ही स्लिम टाइप के है इसके साथ में वायर आती है प्रोक्स एक मीटर के आसपास इसके अंदर दो वायर होती है जिसको हम बिजली के अंदर लगाते हैं पीछे से आप देखेंगे इस तरह का इसका लूक रहता है जब इसके वायर बिजली के अंदर लगाई जाती है तो ये पीछे वाले जो blade है ये गुमने शुरू हो जाते है इस exhaust pen के उपर की तरब भी मापको दिखा देता हूँ उस side भी एक sticker लगा होता है इसके उपर भी इसके बारे में कुछ एक important जानकारी होती है जैसे आप देखेंगे company का नाम तो इसके उपर special लिखा ही होता है model नमबर भी लिखा होता है कौन सा है वाटेज 13 वाट यह बिजली लिता है स्विप सो अमम यानि की च्यार इंची का है RPM इसके 2600 दिये हुए है एक और खास बात इसकी यह exhaust pen made in India है आप इस exhaust pen को दिवार के उपर fit करना चाते है या जो furniture वाली ply होती है उसको पर fit करना चाते है तो इसका आगे का एक cover होता है उसको हम अलग कर सकते है side में आपको hole भी दिखाई दे रहे होगे 4 hole होते है तो आगे का front होता है मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें आपको 4 hole जो मैंने आपको पहले बताया थे वह दिखाई दे रहे है इसके अंदर आपको screw लगा कर टाइट कर देने है चाहे आप इसको दिवार के उपर भी कर सकते है या फिर जो furniture की ply board होता उसके उपर करना चाते है या फिर जो aluminium के door वगरा होते है वहाँ पर भी इसके लिए space बनाया हुआ है तो वहाँ पर भी screw कर सके इसको आप install कर सकते है इसका log system होता आगे वाला का वह रहा है उसको हम दबा कर इसको अच्छे से fit भी कर सकते है अब आपको यह जो adjust pen है इसको बिजली के अंदर चलाकर आपको दिखाने वाला हूँ तो जो 220V के बिजली इस board के अंदर आई हुई है इसके अंदर हमने wire लगा दिये अब इसके जो switch है इसको हम on करेंगे तो on करते ही आप देखेंगे कि इसके अंदर का जो पंका है गुमना सुरू हो चुका है आप इसके sound भी सुन सकते हैं पीछे से भी मापको दिखा देता हूँ पीछे से आपको देख सकते हैं यह motor है यह गुमनी सुरू हो गई है इसके blade आपको गुमते हुए दिखाई दे रही है इसके हवा इसे side बाहर आ रही है आगे की तरफ से हवा अंदर लेता है और इस side से यह हवा को बाहर देता है इसके sound वगरा आप सब कुछ चेक कर सकते हैं इसके sound है नोर्मली ही इसके sound है और हवा का pressure इसका पूरा तेज है अब हम इसका जो switch है यह इसका बिजले के साथ हम इसका connection किया हुआ है उसको हम हटा देते हैं तो इसको हमने हटा दिया है अब आपने देख लिया है यह चलना भी बंद हो चुका है इस exhaust pen के box के उपर special छपा हुआता गी इस exhaust pen के अंदर जो चिमनी होती है उसके अंदर भी हम असानी से फिट कर सकते है रूम्स वगरा में इस exhaust pen को लगाया जाता है तो आगे वाला जो front आपको दिखाई दे रहा है आरर कुम्पनी का नाम लिखा हुआ है वे रूम्स वगरा के अंदर की तरफ होता है जो आप पिछे वाला जो हिसा है वे रूम्स वगरा के बार की तरफ होता है इस exhaust pen का काम होता है जो रूम्स वगरा होते हैं उनके अंदर की जो हवा होती है जो गरम हवा बन जाती है उसको बार की तरफ फैखना इस एगज़ाश्ट परेंद की वारणड़ी दो साल की होती है और इसका टॉल फ्री नंबरा कोई भी दिक्कत आ है तो आप टॉल फ्री नंबर पर कंपिनेंट करागर टॉल फ्री सर्विस ले सकते हैं अब बात करते हैं हम इसकी rate की rate मैंने आपको बता दिया था इसका जो MRP था उससे हो सकता है 50 या फिर 100 रुपे आपको market में कम मिल जाए लगबाग इसका जो approach rate है वह MRP के आसपास ही है दोस्तों आपने वीडियो देखिए आपको वीडियो कैसी लगी हमें comment करके जुरूर बताएं साथ में आप इस वीडियो को like कर दें अपने दोस्तों के पास share भी करें साथ में ही बिजली की दुकान YouTube चैनल को भी subscribe जुरूर जुरूर कर लें